हालो स्टूदेंस वेलकम बाग तु काईयर काउच विच शुभांकर स्टूदेंस हर हफ़ते हम आपको कुछ न कुछ इंट्रेस्टिंग एपिसोड में जरूर लेके जाते हैं और आज का यही जो एपिसोड है वो भी बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि चाहे छोटे बच्चे हो या फिर स्टूदेंस हो या फिर एल्डर्ज हो सब के लिए जो फेवरिट टॉपिक है वो है फिल्मी दुनिया जी हां मैं बात कर रही हूँ आक्टिंग वर्ल्ड की आज हमारे स्टूडियो में एक ऐसी फेमस आक्ट्रिस है जिन्होंने की अपना जो करियर है वो as a theater artist के रूप में start किया और आज आप उनको बहुत सारे web series में देख सकते हैं दिफरेंट डिफरेंट OTTs में वो दिफरेंट शोज में आती है और उसी के साथ साथ वो बच्चों के साथ भी जुरी वी है वो मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी कि वो कैसे बच्चों के साथ भी जुड़ीवी है लेकिन सबसे पहले हम ये बता देते हैं कि आज हम बात करते हैं रेनेता कपूर जी से रेनेता कपूर जो है एक आक्टरिस है, एक थेटर आर्टिस है और एक personality development coach भी है तो students, आज हम आपसे मिलाना चाहते हैं रेनेता कपूर जी को जो की एक role model के रूफ में आप students के साथ बात करेंगी और कुछ important facts पे हम लोग के साथ चर्चा करेंगी तो चलते हैं रेनेता कपूर माम के साथ तो रेनेता जी, welcome to career couch with Shubhankar आपका बहुत-बहुत स्वागा थे हमारे शो में तो जी हां, आज मैं बहुत excited हूँ क्योंकि ये जो topic है, वो मेरे लिवी बहुत interesting है फिल्मी दुनिया तो रेनेता जी, कैसे आपका सफर, कैसे शुरू आथ वा इसकी जो है, बच्पन से आपको शॉक था इसके लिए? जी, बिल्कुल, चार साल की उमिर से, मैं स्टेज पर हूँ वेदर इस अक्टिंग, सिंगिंग, डांसिंग, डांसिंग, भीटिंग अवाज जो मेरी जर्नी स्टार्ट वी, वो हुई 2015 में, तब से मैं प्रूफेश्नली थेटर कर रही हुँ मैं कई फीचर फिल्म, शॉट्फिल्म, वेब सीरीज करीं, सिंगपूर में So, I was on an international platform, India में भी, बहर भी. So, yeah, this is how my journey has been. That's quite interesting. I think, I say, आज के बहुत से students है, जो पढ़ाई में शायद इतने अच्छे नहीं है, but culturally, वो लोग different activities के साथ बहुत जादा involved है. So, आपको क्या लग रहा है कि ये जो है, ये acting बोलिये, या फिर जो cultural activities है, ये कितना जादा बच्चों को पढ़ाई में भी एफेक्ट करता है, आपके हिसाब से कैसा है? So, I would say कि जितनी importance हम पढ़ाई को देते हैं, उतनी ही उसी level की हमें importance in extracurricular activities को, या जो personality को enhance करें, इन सब चीजों को देनी बहुत जरूरी है. क्योंकि जब आप बड़े होते हैं, जब आप actually field में जाके काम करते हैं, तब पढ़ाई तो जितनी काम आती है, वो तो है ही, लेकिन जो life skills हैं, लोगों के साथ बात कैसे करना है, चलना कैसे है, किस तरीके से smile करना है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, जो सिर्फ हमें किताबें और पढ़ाई नहीं सिखा सकते हैं, तो इन दोनों का balance is very much. Definitely, for example, अगर जैसे कि आपने थियेटर, आप एक थियेटर आर्टिस रही है, तो आपको पता है कि सामने जो है, ओडियन्स है, तो ओडियन्स के साथ कैसे आपको eye contact रखना है, कैसे बात करना है, I think definitely यह जो आपने बात करी कि life skills, यह definitely important है कि किस तरीके से आप अपने personality को enhance कर रहे हैं, तो निल्टा जी, यह फिल्स का और यह जो different आप OTTs में आप है, इसका सफर कैसे शुरू हुआ? इसका सफर सिंगापोर में स्टार्ट हुआ, वहाँ पे मैंने थेटर स्टार्ट करा, ओडिशन्स देने शुरू किये, काम मिलना शुरू हुआ, लोगों को काम पसंद जब आता है, तो अपने आप फिर चीजे आने लग जाती है, फिर इंडिया में मुझे कुछ प्रोजेक नहीं होता, so that was a beautiful story I did. तो यह किस में देख सकते हैं, हमारे students आपको किस में देख सकते हैं? मेरा सबसे पसंदीदा प्रोजेक था, City of Dreams Season 2, Nagesh Kukunur Sir के साथ, and उसमें I worked with Sachin Pilgaonkar Sir, it was a huge honor for me to work with him, and then I did another one on Altbala Ji, Crimes and Confession, that was a beautiful, very nice story that I did, so, बस ऐसी चल रहा है, सफर? तो रहने तो माईम सबसे पहले तो मेरा आपसे इसी कॉंटेक्स में question है, हमारे बहुत सारे students है, जो खुद भी जो है, acting field में interest रुची रखते हैं, तो आप उनके लिए क्या guidance देना चाहती है, कि how should they start their journey? Because, बहुत सारे ऐसे में students के साथ मिलती रहती हूँ, जिनको acting का shock है, but I think वो बातरूम तक ही सीमित हो जाती है, and school के stage तक ही सीमित हो जाती है, but what about, like, later वो किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं? So, अगर आप इसको as a profession लेना चाहते हैं, आगर try भी करना चाहते हो इस field को आप, तो definitely you should join some classes, because without joining any classes, without having a guru, I don't think you can reach anywhere. हमें लगता है, रहे वा, हम बड़े अच्छी आक्टर है, हमारे में personality है, हम यह कर सकते हैं, but जब आप actually camera के सामने जाते हैं, या आप stage पर जाते हैं, उसके लिए बहुत सी चीजें होती हैं, जो practice करनी होती है, rehearse करनी होती है, exercises होती है, बहुत सारी, छोटी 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 किसी class में जाए सीखे, आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो यू मस्स जोइन सम वर्कशॉप्स, छोटी वर्कशॉप्स करिये, समझिये, I think definitely जो speech deliveries है, आप लोग की कहां पर pause लेना, कहां पर क्या fast speech रखना, I think वो बिना workshop के आप नहीं सीख सकते हो, तो बचो अगर आपको interest है, तो definitely हमारे साथ, अब हमारी guru, one of the mentor Renata Ma'am, आपको definitely help करती रहेंगी, तो Renata Ma'am, अब जो है, मैं आपकी next जो chapter है, because ये COVID period से जैसे की मेरी आप से बात हो रही थी, आप worldwide workshops करती है, students के different age groups का, तो उसमें mainly जो है, ये आपको कहां से, ये कहां से समझ में आया, कि आपको इस line में इंटरेस्ट है, और आप बच्चों को जो है, मेंटरिंग कर सकती है, तो ये शुरुवात इसलिए हुई, क्योंकि मेरे खुद के दो बच्चे हैं, और जब आपके खुद के बच्चे होते हैं, तो आप उनको daily observe करते हैं, कि कहां पे किस चीज़ की जरूरत है, क्या नहीं ह और मेरा बहुत ज़ादा लगाव है बच्चों के साथ, बहुत ज़ादा, मेरा बच चले तो सारा दिन में बच्चों के साथ ही रो, और शुरुवात ऐसे हुई कि ना मैं आक्टिंग छोड़ना चाती हूं, ना मैं बच्चों के साथ काम करना चोड़ना चाती हूं, तो ये तो पूरे देश काया पूरी दुनिया का ही विकास होगा तो तो यह जो आपके मेली वोक्शॉप्स रहते हैं यह परस्नालिटी एंहांस्मेंट के ऊपर ही रहता है तो इसमें आप क्या-क्या चीजे कवर करती है इसमें बोडी लांगुज है बात करने का तरीका है एटिकेट्स हैं ग्रूमिंग है कैसे बैटना है आए कॉन्टक्ट कैसे करना है किस तरीके से स्माइल करनी है बेसिकली एक बात जब आप किसी से मिलते हैं और जो आप इंप्रेशन छोडते हैं उस पे आपका सारा फूचर डिपेंड करता है अगर आप अपना चाहते हो तो आप कैमरे के सामने आक्ट करेंगे दोनों में जमीन आसमान का फारक है बिलकुल है बेंग आन स्टेज अगर आप अपना कॉन्फिटेंस बढ़ाना चाहते हो तो आप इंग एवरीबडी शुद दो थेटर आप इस वन तिंग जो पिलकुल ही मतलब एक्स्ट्रीम तक ले जाता है definitely ma'am I think I agree to your point because बच्च्पन से मैंने भी बहुत सारा I am a Bengali and मैंने भी बहुत सारा theatres किया है and I was into classical dancing also so I can correlate कि क्या आपको बड़े होने के बाद उस experience का किस तरीके से आप practically आप life में उसको डाल सकते हैं तो ma'am आपने अभी बताया कि आपने New York से लेके आप Singapur में इतने साल रही है 2015 onwards अब Singapur में थी रहे? 2007 2007 onwards so such a long time तो आपको क्या लग रहा है अभी आप जैसे इंडिया में हैं आपके दोनों बच्चे यहीं पर पढ़ रहे हैं so क्या difference अगर मैं आप से पूछू तो आपको क्या लग रहा है कि बाहर के students और यहां के जो students उनमें क्या difference क्या आपको लगा अभी तक? I feel एक बहुत बड़ा difference है discipline में और discipline in the sense कि किस तरीके से बात करनी चाहिए उसमें मैंने बहुत बड़ा एक difference notice किया and also कई बच्चे हैं जो English में खुल के बात करना चाहते हैं बड नहीं बोल नहीं पाते हैं lack of practice है and आजकल सब लोग internationally travel करते हैं तो सब चाहते हैं कि हम बड़े होके fluent English में बात करें या confident क्योंकि उसे confidence बढ़ता है जब आपका language पे command होता है तो अपने आप आपका confidence बोस्ट होता है जी हाँ ma'am बिलकुल because if I remember हम लोगों ने last जो हमारा episode था उसमें हमारे साथ language specialist आई थी जो कि French पढ़ाती है सालों से तो उन्होंने भी हमें role modeling करके बताया था कि मतलब यहां के students क्या करते हैं वो लोग पहले English में हर चीज translate करने की कोशिश करते है and then they deliver it अगर French भी सीखना है तो पहले वो English दिमाग में आता है and then they convert I think main problem ही ही पे हो जाते है कि Hindi and then English Actually what happens is जिस भाशा में हम सोचते है वो ही हमारे मुझ से confidently निकलते है तो इसका एक ही तरीका है अगर आप language में इंप्रूफ करना है Practice I think जितना जादा आप read करेंगे and then आपके पास कोई भी नहीं है तो मैं भी यह चीज़ बताती हूँ कि सामने mirror है तो I think जब तक आप बोलेंगे नहीं तो personality development का I think students में हम लोग हर एपिसोड में आप लोग को यही बताते है कि start practicing from home जितना आप practice करेंगे उतना जादा आप आगे बर सकते हैं Practice makes a man perfect we all know that so that's the rule Definitely तो मैं यह जो life skills जैसे कि आप हमारी Career Couch Guru को भी जानते है कि Career Couch Guru is into Career Enhancement Programs and Personality Development Programs and आप हमारी one of the mentor भी उसमें है तो आप खुद भी एक already brand आप उसमें काम कर रहे है आप पूरे दुनिया के साथ दुनिया के बच्चों के साथ जोड़ी वी है and आप Career Couch Guru में भी जो स्टूडेंसे उनको भी आप देख रहे है तो आप का क्या advice होगा how should they start how do they practice and उसको practice करते हुए आगे उनको क्या इससे फाइदा होने वाला है so I think Career Couch Guru is doing a great job बहुत अच्छा एक group platform एक you know it's an organization जिनके साथ अब जुड़ के इतना कुछ सीख सकते हो and like I said कि सिरफ पढ़ाई से life skills नहीं सीखे जा सकते so it's very important कि इत चो programs होते है workshops होते है personality development वगरा के इनको करना बहुत important है तो उनसे जुड़े रहें और उस पे और practice करें I was talking to you yesterday तब आपने मुझे एक example दिया कि आप बाहर किसी देश में किसी बच्चों के साथ एक group workshop कर रहे थी जहां पे आपने बच्चों को smile करना सिखाया तो it is like मेरे लिए बहुत surprising चीज़ थी कि बच्चों को हसना भी नहीं आता है और यह बहुत sad incident था कि एक class में मेरे को 14-15 साल के बच्चे थे मैंने उनको हसने की exercise दी और उन्होंने हसना नहीं आता था बाद में उन्होंने का माम आपने 10 दिन में हसना जिका दी हमें तो पता है नहीं था हसते कैसे definitely I think जो हम भी जैसे वाक्शॉप करते है I go to schools and different age group के बच्चों के साथ हम लोग मिलते हैं बच्चे सबसे जादा तो एक जो अंदर से जो डर है कि बाहर अगर 10 लोग है तो 10 लोग के सामने मैं कुछ भी बोलू तो how they are going to react to my statement तो I think उससे ही सबसे जादा उनको डल लगता है I think जो judgment एक चीज है ना उससे हम सब ड़ते हैं कि हमने ऐसा किया तो अगला क्या सोचेगा फिर मारे बारे में उल्टा सीधा कुछ बोलेगा तो उस चीज की वज़े से हम लोग अपने आपको रोक लेते हैं तो यह सारी चीजें personality development enhancement programs में cover होती हैं कि किस तरीके से आप इन चीजों से बाहर आएं किस तरीके से negativity और low ways of thinking से बाहर निकलें Definitely ma'am और इसी लिए करियर काउज का यही प्रयास हमेशे रहता है कि आप जैसे role models हम हमेशा अपने episodes में लाएं because बच्चों आपको यह हम लोग समझाने की कोशिश करते हैं कि जैसे Renita माम है, she's already expert in her own field तो उनको personality development enhancement में क्यों आना है because आपको यह जानना बहुत ज़रूरी है कि आप जितना सीखेंगे, आप किसी को भी famous personality को जब आप देखते हैं तब उनके अच्छे चीजें आप अपने अंदर लाने की कोशिश करिए I think that is the best practice कि आप देखके उसको अपने अंदर सीखे Definitely Renita माम, I think मेरे लिए यह बहुत interesting topic रहा आज का और बच्चों को भी मैं बार-बार बोलना चाहूंगी कि अगर आप लोग Renita माम के workshop और Renita माम से भी मिलना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है आपको हमारे show में दिए गए नीचे numbers में whatsapp करना है और हमें email करना है तो माम, last couple sentences अगर आप हमारे बच्चों को कुछ advice देना चाहें तो All I can say is कि अपनी life में थोड़ा balance बना के रखें पढ़ाई करें, खेलें कूदें और अपनी personality को develop करने के लिए या जो shock हैं, कोई भी passion है आपका, उसको follow करें वो बहुत जरूरी है चाहे वो music हो, dance हो, photography हो, acting हो, कोई भी चीज कोई भी ऐसी चीज जिसको करके बहुत खुशी मिलती है वो हर रोज जरूर करें That is very very important तो रहने तो माम, यह जो आपने worldwide जो workshops किया है आपने, आप से मुझे यह पता चला कि पूरे COVID के दौरान आपने यह different workshops प्लान किया है और different-different countries के बच्चों को आप एक ही platform पे लाए है मैम, उसी में से हमारे show के कुछ audiences को आप किस तरीके से कुछ सिखाना चाहते है Because you are already into mentorship So, कुछ हमें भी बताईए प्लीज I would say कि being an actor चाहे theater हो, चाहे camera के सामने जब हम act करते है तो सबसे जादा डर जैसे अभी आपने बात बोली judgment का होता है तो जब एक बार ही वो inhibition निकल जाती है कि ठीक है camera है, you know you have to be yourself जो भी आप character play कर रहे हो role play कर रहे हो, जो हम लोग पूरी जिंदेगी role play करते हैं कभी एक मा का, कभी बेटी का, कभी student का, कुछ भी तो मैं अपनी workshops में I create situations like I'll give you a real life situation कि okay, ये situation है and on the spot that situation is given कि there are two, three characters in that situation और इस situation में आप हो अब बताओ क्या करोगे अगर आप इस situations को कैसे handle करोगे so based on that इकदम से जब दिमाग चलता है and then you think about it automatically अंदर से solutions निकलते है so जब हम एक improvisation करते हैं आप रोल प्लीज की बात कर रही है तो थेटर में एक ये टेक्निक एक वे ओफ थेटर है it's called improvisation लिसमें लास्ट मिनिट एक situation दी जाती है और आपको इस पर आक्ट करना होता है on the spot lines बोलनी होती है और हम अगर सोचें हम स्कूल में जैसे हम बच्चे हैं या हम टीचर हैं हम हर पल कुछ ना कुछ acting करी रहे होते हैं तो आपके पास कुछ है नहीं कैसे आप उसको handle करेंगे तो इस आपने मुझे बताया यूर इंटू faculty development programs so what do you do with faculties because वो तो अलरी अपने फील्ड में माहेरे वो कुछी बच्चो को train कर रहे है तो मेरा ये मानना है और आइधिंग सब इस बात से अगरेंगे कि एक हम training लेकर एक particular profession में आ जाते हैं और उसमें हम expert बन जाते हैं बट जो हमारी अंदर एक self है जो हमारा self confidence है as a person हम उस पे शाद work करना भूल जाते हैं so my focus in these workshops is mainly on that on yourself identifying yourself your kid and sometimes आप पूरा दिन काम कर रहे हो या पढ़ा ही कर रहे हो आप बाकी सारी चीज़े भूल जाते हैं you even forget about yourself so my focus is mainly on self-care I teach them that and I teach how do you recognize your own plus points and also negative points and how do you overcome overcome those negative points because जैसे ही आपकी खुद की personality enhance होगी आपका अपने आप कोलेक्स के साथ confidence boost होगा relationship अच्छी होगी जब workplace पे सब अच्छे तरीके से एक दूसरे के साथ behave करेंगे तो पूरी organization को फाइदा होगा एक happy, happy environment रहेगा अपका definitely और इससे I think age का कोई मतलब नहीं है because I remember मैं जब schools में जाती हूँ और stress releasing के ऊपर मैं workshops कराती हूँ तो सबसे जादा I think COVID period में teachers नहीं मुझसे बोला थे मैं हमें जादा जरुवत है इसकी तो I can understand क्यों जरुवत पड़ती है and moreover अगर teachers की personalities काम होंगी understanding होंगी उसका impact directly बच्चों पे जाएगा तो मतलब आप देखिये घूम फिरके सारा का सारा एक दूसरे से correlated है definitely so I think for everyone this is very important चाहे आप बच्चे हैं या अडल्ट हैं किसी भी stage पर हैं so all these things are very very important definitely well students माम ने शेयर किया कि कैसे international world white students students तो एक ही होते चाहे वो बाहर के हैं चाहे इंडिया के हैं बच्चे तो आप लोग same age group के हैं और आप लोग जो सोचते हैं वो I think हमें भी पता हैं कि आप किस नजरिया से सोचते हैं कैसे आप लोग परफॉर्म करते हैं और इसी को लेके जो है हम करियर काउज गुरू में different different episodes में हम लोग आपको बताते रहते कि किस तरीके से आप लोग अपने personality के उपर सबसे पहले काम करें कैसे confidence boosting के उपर आप लोग काम करें और हमारी करियर काउज के यही हमेशा प्रयास रहती है कि हम लोग रेनता माम के तरह role models आपके सामने लेके आए और आपको live exams पेल्स के तरह आप लोग को समझाते रहे तो जी हां इसी कुछ interesting episodes के साथ हम फिर मिलेंगे आपके साथ रेनता माम thank you so much for coming to our show students देखते रहे every Sunday 9 p.m only on Prime TV Career Couch with Shubhankar take care bye bye आपके साथ अपके साथ और एि जाए के साथ झाल झाल